Hello everyone, this is Kapil kadiyan here. Welcome to our YouTube channel Science Guruji. Today we have to discuss the chapter Fun with Magnet. काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर रहने वाला है। तो इस चैप्टर के अंदर हम बेसिकली Magnets के बारे में ही डिस्कस करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए और जो भी हमारे नए फ्रेंड्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं, यदि आपने अभी तक चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। सो हम स्टार्ट करते हैं इसको एक समरी के रूप में कि जो Magnets है अब ये कैसे फन करता है। अब स्टार्टिंग कि Paheli and Boojho went to a place कि where a lot of waste material was piled into the huge heaps. अब ये दो फ्रेंड्स हैं, ये कहाँ पर वेंट करती हैं भाई कि एक ऐसी जगह पर वेंट करती हैं कि जहाँ पर वेस्ट मटेरियल है और वो काफ़ी मतलब बहुत ही ज़्यादा मात्रा में, मीन्स लाइक जो स्क्रैपर्स होते हैं, कि समथिंग एक्साइटेड वाज हैपनिंग, कि एक crane was moving towards the heap of a junk and the long hand of the crane is lowered a block over a heap. अब इस जैसे क्रेन में देखिए आप, ये जो क्रेन है ये क्या कर रही है, वेस्ट मटेरियल है जो उसको पिक कर रही है। मीन्स जो वेस्ट मटेरियल किससे बना है, जो आयरन से। अब इसमें बताया गया है कि मैनी पीसेस, अब many pieces of a iron junks were sticking to the blocks as it moved away. और उसको ब्लॉक को क्या कर रही है, इधर उधर मूव कर रही है। कि they had just read a very interesting book of a magnet and knew a immediately that there must be a magnet attached to the end of the crane and that was a picking up of the iron from the junkyard. अब इसमें क्या बताया गया कि बेटा जी देखिए यहाँ से कि जो मैग्नेट है वो अटैच है किसके, एक एंड ऑफ द क्रेन के साथ, तभी वो उसको क्या कर रही है, जो आयरन है उसको पिक कर रही है। क्लियर है। अब you might have seen a magnet and have been enjoy the playing with them. अब इस मैग्नेट के साथ कैसे प्ले किया जाता है कि have you seen a sticker that remains attached to the iron surface like is a almirah or a door or a refrigerator, in some a pin holder. The pin seems to be sticking to the holder. अब जो पिन्स होती हैं वो किसके साथ चिपकी रहती हैं, होल्डर के साथ। In some pencils box a lead fitted tightly when we close it even without looking a arrangement. देखिए इसमें क्या बताया गया है कि जो पिन होल्डर है, अब उसके अंदर जो पिन है या पेंसिल जो बॉक्स होते हैं उसमें क्या होता है कि द लीड फिटेड टाइटली, उसको अच्छी तरह से फिट कर दिया जाता है टाइटली, कि when we close it without locking arrangement, बिना किसी लॉकिंग अरेंजमेंट के। कि such stickers, pin holders and pencil box have a magnet fitted inside. उनमें क्या होता है बेटा जी, एक मैग्नेट फिटेड होता है जो उसको अच्छी तरह से फिट कर देता है। कि box have a magnet fitted inside. If they have any ones of these items they try to locate the magnet hidden in these cases. कि जो मैग्नेट है उसमें क्या हुआ, वो मैग्नेट छिपा हुआ होता है, हिडन मतलब उसके अंदर छिपा होना। अब देखिए ध्यान से, this is a refrigerator, this is called is a pin hole box and आपकी ये क्या है, this is a like is a अलमीरा, मीन्स लाइक इसमें भी सब क्या है कि जो मैग्नेट है उसको, या पेंसिल बॉक्स है उसमें एक मैग्नेट है उसको अच्छी तरह से चिपका लेता है।
उसके बाद है हाउ मैग्नेट वर डिस्कवर्ड, कि मैग्नेट कैसे डिस्कवर्ड हुआ। कि it is said that there was a shepherd named is a Magnets who lived in the ancient Greece. अब वो कहाँ पर रहता था बेटा जी, जो एक साइंटिस्ट था, मतलब इससे रिलेटेड हम तो साइंटिस्ट ही बोलेंगे इसको, जिसने मैग्नेट को डिस्कवर किया। कि he use to take his herd to a sheep and a goat to near by the mountain for grazing. कि जो क्या कर रहा था कि अपनी जो बकरियां थी, जो शिप थी उसकी, उसको चराने के लिए और भेड़ें थी, उनको कहाँ पर लेके गया वो, नियर बाय द ग्रेजिंग, मतलब माउंटेन के पास। कि he would take a stick with him to control his herd and the stick had a some pieces of a iron attach. अब जो उसकी स्टिक थी उससे क्या अटैच था, कुछ आयरन के पार्टिकल्स उसके साथ अटैच थे। कि the stick has a small piece of iron attach at the end. कि one day he was surprise to find that he had to pull hard to free his stick from a rocks. अब एक दिन उसने क्या फाइंड आउट किया कि इसको पुल किया हार्ड किस पे, free is a stick from the rocks on the mountains, जो माउंटेन्स थी वहाँ पर, ऑन दी माउंटेन्स। देखिए ध्यान से, अब ये क्या कर रहा है यहाँ पर, स्टिक कर रहा है एक natural magnet on a hill sides में, कि जो उसकी जो स्टिक थी वो माउंटेन्स पे जाकर क्या हो गई, जैसे एक चिपक सी गई। कि it seems as if the sticks was being attracted by the rocks, जो स्टिक्स है वो क्या कर रही थी, रॉक्स की तरफ अट्रैक्ट कर रही थी। कि the rocks was the natural magnet, जो रॉक्स के अंदर क्या था बेटा जी, एक नेचुरल मैग्नेट था। And it attracted the iron strip, जो आयरन स्ट्रिप्स को अपनी तरफ क्या कर रहा था, अट्रैक्ट कर रहा था। कि it said that how the natural magnet were discovered, कि जो नेचुरल मैग्नेट कैसे डिस्कवर्ड हो गया ऐसे कि such a rocks were given the name of a magnetite, perhaps after the name that of a shepherd. कि मैग्नेटाइट कंटेनिंग ए आयरन्स, कि some people believe that the magnetite was the first discovered at that place is called as a magnesia. उसको क्या बोला गया, मैग्नीजिया। कि the substance having the property of attracting iron, जो प्रॉपर्टी उसकी क्या प्रॉपर्टी होती है जो अट्रैक्ट करता है किसको, आयरन को। And and how know the magnet and they how is the stories goes, कि ये जो स्टोरीज है इसकी ये बताई भी गई है, this is how the stories goes. In any cases कि people now have discovered that certain rocks have the property of attracting pieces of a iron, कि जो अट्रैक्टिव जो पीसेस होते हैं आयरन के वो क्या करते हैं, उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं। कि they also found in a small pieces these rocks have a special properties. अब इन जो रॉक्स थे बेटा जी, जैसे अभी माउंटेन्स की हम डिस्कस कर रहे थे कि उनकी प्रॉपर्टी एक अपनी प्रॉपर्टी थी कि they name of these naturally occurring the material magnet. अब उसको मैग्नेट क्या बोला गया, मैग्नेटिक मटेरियल बोला गया। कि लेदर।
On the process of a making a magnet from the piece of a iron was discovered. कि now the artificial magnet, artificial magnet कौन से होते हैं जो बनाए जाते हैं by human made, C I T is prepared by the laboratory. कि nowadays artificial magnet are prepared in a different, अब ये क्या है बेटा जी, ये डिफरेंट डिफरेंट शेप्स के अंदर है। फॉर एग्जांपल जो आर्टिफिशियल जो बनाए गए हैं, फॉर एग्जांपल बार मैग्नेट है इसके अंदर, हॉर्सशू मैग्नेट है और cylindrical and a ball ended magnet. अब इसको मैं फिगर में दिखाता हूँ आपको, देखिए ध्यान से। अब this is called as a bar magnet. इसके दो पोल होते हैं, एक नॉर्थ पोल होता है, एक south pole. This is called as a horseshoe magnet and next is a, ये क्या है हमारा एक cylindrical magnet and this is called as a dumbbell shape magnet. अब उसके बाद है एक्टिविटी। एक्टिविटी वन देखिए कि टेक ए प्लास्टिक और a paper of cup, fix it in the stand with the help of a clamp as shown in a figure. अब ये जैसा आप फिगर में देख रहे हैं कि इसके अंदर इफेक्ट करना है कि हमने जो मैग्नेट का एक पेपर क्लिप्स के ऊपर वो हैंगिंग कर लेता है किसके अंदर, इन एयर के अंदर। अब ये सेम एज इट इज बहुत आसान सी एक्टिविटी है। अब a place of a magnet inside the cup and cover it with the paper so the magnet is not a visible. जो मैग्नेट है वो विजिबल मतलब दिखाई नहीं दे रहा। अटैच ए थ्रेड, अब वो किससे अटैच है बेटा जी, एक थ्रेड से। एक clip is made of the iron, जो क्लिप है किससे बनी है, आयरन से। कि fix with the other end of the thread, और एक साइड से उसको फिक्स कर दिया गया धागे की हेल्प से जो बेस के अंदर है। कि mind you and trick involve here, it keep the length of the thread, means like जो, जो उसकी थ्रेड की जो लेंथ है आप sufficiently short, begin to the clip near the base of the cup. कि the clip is raised and without any air, मतलब क्या है इसके अंदर सपोर्ट कर रहा है लाइक इज एक नाइट की तरह। अब इस केस में भी क्या करते हैं, इसको अट्रैक्शन सेम वही पैटर्न है, इसकी अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करता है। उसके बाद मैग्नेटिक एंड नॉन मैग्नेटिक जो मटेरियल्स होते हैं आप उनके बारे में डिस्कस करेंगे कि एक्टिविटी दी गई है same as it is activity 2। अब इसमें क्या बताया गया कि let us walk in the footstep of a magnet, कि only this time we will change the position of a magnet. इस केस में क्या है कि जो पोजीशन है मैग्नेट की वो चेंज है। And the iron, there is a magnet at the end of our shepherd stick, कि जो मैग्नेट था वो एंड पे था किसकी, जो शेफर्ड की स्टिक थी। We can attach a small magnet of a hockey sticks, और जो छोटा सा मैग्नेट अटैच है हॉकी स्टिक्स के अंदर, वॉकिंग स्टिक्स के अंदर एंड क्रिकेट विकेट्स के अंदर, कि which with a tap of a some glue and let us now go out of a magnet walk. कि the school of playground, how does the magnet stick pick up from the school ground, कि वो कैसे पिकअप करती है। कि what about the object in the classroom, अब जैसे कि कौन सा ऑब्जेक्ट है जो क्लासरूम के अंदर है। कि collect a various object of a day by day, use your surroundings, the test of these are a magnet sticks, उसको मैग्नेट स्टिक्स बोला जाता है। You can take the magnet. अब इसमें क्या है कि देखिए बेटा जी क्या बताया गया है कि जो मैग्नेट है कि जो it observe that the object stick is a magnet and prepare the table of your notebook. आपने एक टेबल बनानी है। अब ये टेबल मैं आपको दिखा देता हूँ कि feeling of the object attracted by a magnet. अब इसमें सबसे पहले क्या लिखोगे आप, नेम ऑफ द ऑब्जेक्ट। अब जैसे क्या आयरन बॉल। अब material which of the object is a made of, किससे बना है, सपोज कीजिए आयरन से है, प्लास्टिक से है, कि जो कौन सा अट्रैक्ट करेगा। अब आयरन बॉल को अब यहाँ पर क्या लिखोगे आप, आयरन। अब क्लियर है। अब ये किससे बना है, जो आयरन बॉल है वो बेसिकली आयरन से बनती है, कि वो क्लोथ से तो नहीं बन सकती, वो एल्यूमिनियम से नहीं बन सकती। अब उसमें लिखा गया है कि attract by a magnet stick of a magnet, yes वो अट्रैक्ट करेगी, वेरी गुड, मैग्नेट को अट्रैक्ट करेगी। सेकेंड स्केल, अब स्केल किसका बनता है बेटा जी, वैसे बेसिकली प्लास्टिक का बनता है। अब क्या ये अट्रैक्ट करेगा, नहीं, क्योंकि इसके अंदर आयरन नहीं है। उसके बाद है शू, शू के अंदर क्या होते हैं, लेदर। क्या ये अट्रैक्ट करेगा, नहीं, क्योंकि इसमें भी क्या है, magnet means like is a iron नहीं होता। उसके बाद है इसके अंदर कि मटेरियल फ्रॉम कि which these object are made, कि the material common of all object that were attracted by the magnet, कि वो ऑब्जेक्ट को जो अट्रैक्ट करता है किसको, मैग्नेट को। कि we understand that the magnet attract a certain material, जो मैग्नेट है वो कुछ ही मटेरियल को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। कि where the some do not get attract towards the magnet, और कुछ उसकी तरफ अट्रैक्ट नहीं करते। कि the material which get attracted towards a magnet are a magnetic, उसको क्या बोला जाता है, मैग्नेटिक बोला जाता है, जो उसको अट्रैक्ट करने की कोशिश करता है। फॉर एग्जाम्पल, अब जैसे एग्जाम्पल क्या है, iron, nickel and cobalt. The material they are not attracted towards the magnet, जो अट्रैक्टेड नहीं होता Magnets की तरफ उसको हम नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स बोलते हैं। कि what material did you find to be a non magnetic in a table 13.1, कि is a soil of magnet और ए नॉन मैग्नेटिक मटेरियल। अब ये तो सिंपल सी बात है बेटा जी, जो अट्रैक्ट करते हैं उसको मैग्नेटिक मटेरियल कहते हैं, जो अट्रैक्ट नहीं करते this is called is a non magnetic material. उसके बाद एक्टिविटी 3 है इसके अंदर कि rub a magnet in a sand paper. अब आपने मैग्नेट को किसके साथ रब कर लिया, सैंड पेपर के साथ या मिट्टी के साथ। Pull out of the magnet, are there some particle of a sand soil sticking to a magnet. अब वो जो पार्टिकल्स हैं सैंड उसके क्या हो जाते हैं, उसके मैग्नेट के मतलब स्टिक चिपक जाते हैं अच्छी तरह से। कि now gently shake the magnet to remove these particle of a sand and soil. कि are some particle sticking to it and these might to be a small piece of a, उसमें क्या होता है छोटे छोटे पीस होते हैं आयरन फिलिंग्स के जो पिकअप कर लेते हैं कहाँ से, फ्रॉम सोइल के अंदर से। कि through such an activity we can find out कि whether the soil and sand from a given place contain the particle that have iron. कि try this activity near your home, school, places you visit your holidays, does the magnet with iron filling sticking it. अब देखिए बेटा जी, ये सिंपल सी बात बता देता हूँ मैं आपको इस फिगर के रूप से कि जब आप ये बार आपका बार मैग्नेट है, इसका एक पोल नॉर्थ होता है, एक पोल इसका साउथ होता है, क्लियर है, ये इसका मिडल पॉइंट है।
अब जब आप इसको स्टिक करोगे, मतलब किसी के मिट्टी के साथ रब करोगे, रब करने से इसके ऊपर ये कुछ पार्टिकल्स जमा हो जाते हैं। अब ये पार्टिकल्स आप कहते हो कि सैंड के हैं, नहीं, क्योंकि सैंड के अंदर या मिट्टी के अंदर कुछ आयरन के पार्टिकल्स जमा होते हैं, वो उसके पास डिपॉजिट हो जाते हैं आके। क्लियर है? तो ये है इसका कि magnet with a many iron filings and few iron filings उसके साथ अटैच हो जाती है, जुड़ जाती है। क्लियर है? उसके बाद कि पोल ऑफ ए मैग्नेट, अभी मैंने बताया था पोल दो टाइप के होते हैं, उसका एक पोल होता है नॉर्थ पोल, एक होता है साउथ पोल। आप पोल के बारे में बता देते हैं कि we observe that iron filling if there are a present, stick a magnet rubbed in the soil and you observe anything is the special on the stick of a magnet. ये तो सिंपल है जो अभी पीछे किया है। अब एक्टिविटी देखिए कि इसमें क्या है कि separate some iron filings on the sheet of a paper, now place a bar magnet on this sheet, what do you observe. क्या आप ऑब्जर्व कर पाओगे कि do the iron filling stick all over the magnet and do you observe that more iron filings get attracted. कि जो आयरन फिलिंग्स हैं जो मिट्टी के साथ उसको अट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं, रब करते हैं, तो वो पार्टिकल्स उसके साथ जा, जाकर जमा हो जाते हैं, अट्रैक्ट कर लेते हैं कि some part of the magnet than other. Remove the iron filling sticking of a magnet and repeat them. इसको मतलब आपने रिपीट भी करके देखना है, सेम एज इट इज़ वही पार्टिकल जो आयरन्स के होते हैं वही उसके पास जाके जमा हो जाते हैं। अब उसके बाद है कि do you observe any change in the pattern which the iron filings get attracted by a different part of the magnet. कि you can do this activity using the pins. ये आप इस एक्टिविटी को किसके माध्यम से भी कर सकते हैं, पिन और आयरन नेल्स की। To place of the iron filling. Iron filling क्या होती है बेटा जी, जो आयरन को जैसे बिल्कुल क्रश कर लेते हैं उसका एक मतलब बिल्कुल छोटे छोटे पार्टिकल्स। अब उसके बाद है draw the diagram and the way iron filling stick the magnet. Is this drawing a similar and shown in a figure, जैसा कि फिगर में मैंने अभी आपको बताया था। उसके बाद कि we find the iron filling are attracted more towards the region close to the end of the bar magnet. अब उसके बाद है poles. Poles of a magnet are said to be near is this end, मतलब जो पोल होते हैं उसके दोनों एंड्स के ऊपर होते हैं, एक, एक साइड में नॉर्थ होता है, एक साइड में साउथ होता है। कि try and bring a few magnet of a different shape और टू दी क्लासरूम। मतलब क्या है कि जब अभी मैंने बताया था आपको कि जो मैग्नेट है वो डिफरेंट डिफरेंट शेप्स का है, जैसे बार मैग्नेट है, हॉर्सशू मैग्नेट है, एक डंबल शेप मैग्नेट है या सिलेंड्रिकल मैग्नेट है जी, ये इसको आप लैब में देख सकते हैं। उसके बाद है फाइंडिंग द डायरेक्शन, की उसकी डायरेक्शन को कैसे फाइंड किया जाता है कि magnet were known known to the people from the ancient time, मतलब पुराने टाइम के अंदर कि many property of magnet were also known to them. कि you might have to read a many interesting stories about the use of a magnet, की मैग्नेट की काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरीज हैं। कि one क्या है इसके अंदर, one such story is about in the emperor of in a China. अभी किसके ऊपर बेस्ड थी, चाइना के। Name is a Hong Ti. It said that कि had a chariot of a statue of the lady and could rotate in any direction. मतलब क्या है कि एक लेडी का एक स्टैचू है कि वो किसी भी डायरेक्शन में मूव कर जाता है। क्लियर है। अब उस स्टैचू के बारे में भी आपको दिखाते हैं फिगर के अंदर कि it was showing in the figure 13.8 कि द स्टैचू हैड इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी। जो इसकी स्टैचू की भी प्रॉपर्टी काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाली है। It would the rest in a some position and extended a arm away pointed towards in the south. जो इसकी आर्म्स रहती है बेटा जी वो साउथ साइड्स में रहती है। By looking the extended arm of the statue the emperor was able to locate the direction he went to the new place on his a chariot. अब ये देखिए, देख स्टैचू देखिए आप सबसे पहले। अब जो ये लेडीज़ है, लेडीज़ की जो क्या है बाजू है, ये बाजू आर्म्स जो किस साइड में है, ये साउथ साइड में है। कि जैसे डायरेक्शन मतलब क्या है कि चेंज करती है, ये साउथ में रहेगी, जो इसका बैक साइड है वो नॉर्थ में है। अब यही इसके अंदर बताया गया है। अब उसके बाद एक्टिविटी दिखाते हैं, एक्टिविटी से आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि take a bar magnet, put a mark on, on it and the of the identification, now tie to thread at the middle of the magnet so that many suspended. मतलब उसको नीचे छोड़ दिया जाता है। कि मैं बता देता हूँ आपको, देखिए ध्यान से, दिस इज कॉल्ड, इसको हम क्या बोलते हैं, एक सस्पेंडेड मतलब बार मैग्नेट है। अब ये हमारा ट्राइपॉड स्टैंड है। अब ट्राइपॉड स्टैंड को आपने एक थ्रेड के माध्यम से उसको बांध कर नीचे की तरफ छोड़ दिया, उसको सस्पेंड कर दिया। अब इसी इस एक्टिविटी में हमने क्या चेक करना है कि may be suspended it from the wooden stand. अब वुडन जो स्टैंड है, make sure that is a magnet can be rotate freely. क्या मैग्नेट वो रोटेट करेगा आपस में इधर उधर, कि let us come to be a rest, क्या वो रेस्ट में आ जाएगा। And make the two point of the ground shows the position of the end of a magnet and it come to be rest. मतलब इस केस में आपने उसकी पोजीशन को चेक करना है कि उसकी जो पोजीशन है कि वो कुछ टाइम के बाद क्या हो जाएगी। अब मैं आपको इसको समझा देता हूँ पूरे इस कॉन्सेप्ट को कि line joining the two points and the line shows the direction in which the magnet was pointing in its position of a rest. किसकी पोजीशन को शो करता है वो रेस्ट की। कि नाउ रोटेट ए मैग्नेट, कि जैसे मैग्नेट को रोटेट करते हैं by gently pushing one in any direction let it come in the rest, और वो किसके में आ जाता है, एक रेस्ट की पोजीशन में। Again mark the position of the two end in its position of the rest. कि does the magnet now point in a different direction, rotate a magnet in the other direction and note the final direction in which the come to be rest. और इसलिए वो क्या है कि जैसे उसको रोटेट करते हैं मैग्नेट को अदर डायरेक्शंस में, उसकी हमने क्या करना है, नोट दी जो उसकी फाइनल डायरेक्शन है उसको, और इन विच वो कहाँ पर आ जाती है, रेस्ट पे।
कि do you find the magnet is always come in the rest in the same direction, कि वो क्या है हमेशा ही क्या है कि किस पे आ जाता है कि come like is a rest पे इन ए सेम डायरेक्शन के अंदर। कि now we can guess the mystery behind the statue. अब इसके पीछे क्या हिस्ट्री थी कि जो स्टैचू है एम्पायर और जो उसके हमने पढ़ा था अभी कार्लेट के बारे में, कि repeat this activity with an iron bar. Iron bar का मतलब जो अभी पीछे बताया था हमने मैग्नेट के रूप में कि iron bar is a plastics और ए वुडन स्केल इंस्टेड कि of a magnet. Do not use a light object, मतलब लाइट का मतलब है काफ़ी, मतलब जो हैवी नहीं है। For this activity avoid doing where are the current of the air, कि जो करंट है वो क्या एयर के अंदर कुछ ना कुछ प्रेजेंट करता है। कि do other materials also always come to be the rest, कि जो अदर मटेरियल है वो कहाँ पर आ जाते हैं, रेस्ट पे आ जाते हैं, मतलब एक बिल्कुल रुक जाते हैं। In the same direction we find a freely suspended a bar magnet always come to the rest particular direction, मतलब वो भी ऑलवेज क्या है कि निरंतर हमेशा रेस्ट पे आ जाते हैं एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के बाद। कि which the north and south direction, किसके डायरेक्शन शो करते हैं वो नॉर्थ एंड साउथ की। कि use the direction of a rising sun in the morning to find out the rough direction towards in the east. अब बेसिकली देखिए ध्यान से, जैसे सन क्या होता है, राइज होता है मॉर्निंग के अंदर। अब राइज होने से क्या है कि बेसिकली उसकी जो डायरेक्शन हमें कहाँ पर दिखती है, टूवर्ड्स इन दी ईस्ट की तरफ। कि where you are doing the experiment and if you stand facing east and if your left will be the north, using the sun for finding the direction may not be very exact. मतलब क्या है कि इसके अंदर क्या बताया गया है कि जो इसकी डायरेक्शन है वो एग्जैक्ट, वेरी एग्जैक्ट है, मतलब may be not be exact और एग्जैक्ट हो भी सकती है। अब इसमें बेटा जो सन की बात हम डिस्कस कर रहे हैं ना, सन क्या है कि इसके अंदर जो सन की जो डायरेक्शन है वो हमेशा कहाँ पर होती है, वो ईस्ट से निकलता है और वेस्ट की तरफ जाता है। अब इसमें जो उसको कंपैरिजन किया जाता है वो किसकी हेल्प से करते हैं, due to the compass needle की। अब उसके बाद है इसके अंदर कि the direction of a north from the south and now your lines, कि using this you can a figure out which end of the magnet is a pointing of the north and the pointing to the south, मतलब वो किसको इंडिकेट करता है, नॉर्थ एंड साउथ को। कि the end of a magnet that a point towards the north is called is, उसको नॉर्थ बोला जाता है। जो उसका पॉइंट किसकी तरफ है, नॉर्थ की तरफ, उसको नॉर्थ सीकिंग कहा जाता है। And this point is called is a north pole of the magnet. उसके बाद है the other end of the point towards in the south and is called is a south seeking end, so उसको हम क्या बोलते हैं, south pole of the magnet. कि all magnet has a two poles, हर एक मैग्नेट के दो पोल होते हैं, चाहे वो कोई भी मैग्नेट हो, एक का नॉर्थ एक एंड साउथ पोल। अब उसके बाद है कि this property of a magnet is very useful for us, कि ये प्रॉपर्टी हमारे लिए बहुत ही यूजफुल है for centuries traveller and for making use of a Property of a magnet in the finding of the direction, मतलब ये किसकी डायरेक्शन को फाइंड करती है, मतलब कि जैसे एक ट्रेवलर के लिए, एक सेंचुरीज के लिए, उन सब के लिए डायरेक्शन को फाइंड आउट करती हैं। It's said to be a olden days the traveller use to find the direction by a suspended natural magnet with a thread. कि मतलब सस्पेंडेड का मतलब जो अभी पीछे एक्टिविटी दिखाई थी धागे के साथ उसको सस्पेंड कर दिया जाता था, उसकी हेल्प से डायरेक्शन को कैरी करते थे। उसके बाद later on the device was develop based on the property of a magnet, कि उसके बाद एक जो क्या है सब्सटेंस, मतलब सब्सटेंस तो नहीं कह सकते, इसकी एक प्रॉपर्टी है, एक डिवाइस है कि उसको मेज़र किया गया जिसका नाम क्या है, कॉम्पास निडल है। कि ये compass is usually a small box, एक ये छोटा सा बॉक्स है with a glass cover it and it magnetize the needles is a pivoted inside in the box. जो उसके अंदर क्या है कि एक छोटी सी निडल है जो पाइवेटेड उसके अंदर फिटेड है कि विच कैन रोटेट फ्रीली, उसको रोटेट करते हैं फ्रीली। कि the compass also has a dial with the direction marked on it, और उस पर डायरेक्शन को मार्क किया गया है। तो देखिए ध्यान से, this is called is a compass needle. उसके बाद है इसके अंदर कि the compass is kept at the place where we wish know the direction, its needle indicate the north and south direction when it come to be rest. ये मतलब किसकी डायरेक्शन को शो करती है, नॉर्थ एंड साउथ को, जब ये रेस्ट पे आ जाती है। कि the compass then rotated until the north and south mark on the dial are the two ends, मतलब इसके दो एंड्स होते हैं नीडल के, नॉर्थ और pole of the magnet needles and it usually pointed, किसको पेंटेड करता है ये, ऑफ ए डिफरेंट कलर्स को। ये डिफरेंट कलर यूजुअली क्या किया गया, पेंटेड किया गया एक डिफरेंट कलर के रूप में। उसके बाद है मेक योर ओन मैग्नेट, कि अपने मैग्नेट को आप कैसे बना सकते हैं, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग सा थिंग है। अब देखिए इसके अंदर कि there are a several method for making a magnet, कि let the learn of a simplest one, सबसे सिंपल की बात हम डिस्कस करने वाले हैं कि take a rectangular piece of iron, आपने क्या ले लिया, एक रेक्टेंगुलर पीस लिया आयरन का, कि place it in the table. Now take in a bar magnet and place one of the pole near in the one edge of the bar magnet. एक बार मैग्नेट की उसके आपके एजेस के साथ मतलब उसको ले गए कि without lifting the bar magnet, बिना उसको उठाए हुए, move it along with the length of a iron bar is till you reach in the other end. कि now lift the magnet and bring the pole, उसको ब्रिंग के मतलब किसके पास, पोल के पास। कि now lift the magnet and bring the pole in the same started that, कि same magnet of the iron bar and from which you begin and move the magnet, जैसे आप मैग्नेट को मूव करते हैं कि the same direction as you did before and repeat the process thirty to forty time and using a pin और iron filings near in the iron check in the magnet. कि देखिए बेटा जी, मैं सिंपल सी बात बता देता हूँ कि इसमें क्या किया कि आपने ये बार मैग्नेट ले रखा है। अब बार मैग्नेट को आप एक रेक्टेंगुलर का एक कोई भी पीसेज है उसको आप थर्टी टू फोर्टी टाइम उस पर क्या करोगे, स्क्रब करोगे। स्क्रब करने से इस पर जो प्रॉपर्टी है वो मैग्नेट की कुछ ना कुछ आ जाती है। तो कुछ टाइम के बाद आप जब इसको आयरन फिलिंग्स के पास लेके जाओगे तो ये ऑटोमेटिकली एक मैग्नेट का बिहेव करने लग जाएगा। तो ऐसे आप एक मैग्नेट कर सकते हैं। या सेकंड क्या है कि यदि आप किसी भी सॉफ्ट आयरन कोर के अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं वो भी एक इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाता है। उसके बाद है attraction and repulsion between the magnet की कैसे आपस में होती है। अब अट्रैक्शन का मतलब है यदि आपने नॉर्थ और साउथ पोल को लगाया तो अट्रैक्शन, यदि साउथ साउथ लगा दिया है, नॉर्थ नॉर्थ लगा दिया, it means is a repulsion. तो इसको मैं पढ़ देता हूँ कि let's the play another interesting games with a magnet कि the two small toys car is label A and B, कि place of a bar magnet on the top each other, the car playing in the length and fix in the rubber band. अब इसमें क्या बताया गया कि देखिए ध्यान से कि आपने कोई भी ये दो टॉयज कार ली हुई है। अब यहाँ पर ए है, बी है और सी है और डी है। अब इस केस में क्या है कि do opposite pole attract to each other. Opposite क्या है बेटा जी, सपोज कीजिए आपका यहाँ नॉर्थ पोल है, यहाँ पर साउथ पोल है, तो दोनों क्या है अलग अलग कलर्स में है। तो ये क्या करेंगे, आपस में अट्रैक्ट करेंगे, एक दूसरे को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेंगे। अब इस केस में क्या है कि दोनों सेम पोल हैं। अब यदि सेम पोल है तो सेम पोल होने से इस केस में क्या होगा, रिपल्सन होगा। ये देखिए ध्यान से, सेम पोल है, सपोज कीजिए साउथ साउथ है तो क्या करेंगे, रिपल्सन करेंगे, नॉर्थ नॉर्थ है तो ये भी रिपल्सन करेंगे। क्लियर है। अब इसमें यही बताया गया कि दोनों क्या करते हैं, यदि अट्रैक्शन कब होती है, जब साउथ और नॉर्थ होता है या नॉर्थ या साउथ होता है तो उस केस में अट्रैक्शन होगी। अब जब दो सिमिलर मतलब क्या है, दोनों पोल्स सेम होंगे, इट मीन्स उसको हम रिपल्सन कहते हैं। तो ये सेम वही प्रोसीजर है। उसके बाद है फ्यू इसके कॉजेज हैं, क्यूटेशंस हैं। ये देखिए आप कि magnet lose their property if they are heated, कि यदि उसको हम गर्म कर देते हैं, गर्म करने से उसकी प्रॉपर्टी मतलब ख़त्म हो जाती है, लूज हो जाती है। या हैमर करते हैं, drop from the some height, या कुछ हाइट के बाद उसको ड्रॉप कर देते हैं, तो इट मीन्स उसको हम क्या कहते हैं कि उसकी जो प्रॉपर्टी है वो ड्रॉप डाउन हो जाती है। Also magnet became a weak if they have not stored properly, या इसको हम स्टोर्ड ना किया जाए प्रॉपर्टी को, कि to keep them safe and a bar. अब देखिए ध्यान से इसमें क्या किया गया, हैमर किया गया है, इसको ड्रॉप डाउन किया गया है। उसके बाद है नेक्स्ट इसके अंदर कि magnet should be kept in a pair with a unlike poles of the same kind, कि यह अनलाइक पोल है कि they are separated by the piece of a wood and two piece of a soft iron should be place across the ends.
तो ये क्या था, इसकी प्रॉपर्टी बेटा जी ख़त्म हो जाती है ऐसे करके। उसके बाद इसमें एक छोटा सा टॉपिक और रह गया कि for horseshoe magnet can be should be a piece of a iron across the pole, कि keep a magnet away from the cassette, mobile, television, mobile क्या है music systems and compact disc and the computers. तो ये बेटा जी हमारा कंप्लीट चैप्टर था, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा चैप्टर था। इसके अंदर हमने क्या क्या पढ़ा, compass, magnet, magnetite, north pole and south pole. कि जो मैग्नेटाइट है वो क्या एक नेचुरल जो हमारा मैग्नेट था। अब जो मैग्नेट क्या करते हैं, आपस में अट्रैक्ट करते हैं मटेरियल लाइक जैसे निकल को, आयरन को, कोबाल्ट को। क्लियर है। उसके बाद हमने नॉर्थ और साउथ पोल के बारे में डिस्कस किया, अट्रैक्शंस के बारे में डिस्कस किया। तो ये कंप्लीट चैप्टर, यदि आपकी फिर भी कोई प्रॉब्लम रह जाती है तो आप मुझे पर्सनली अपना मैसेज या अपना कमेंट कर सकते हैं। Thank you, bye.